अस्सलाम वालेकुम जी। सो लास्ट लेसन में हम लोगों ने देखा था कि आर्ट ब्रश कैसे यूज़ किया जाता है। तो इस लेसन में हम लोग अपने ब्रशेज़ के टॉपिक्स को कंप्लीट करते हैं और देखते हैं कि bristle brush और pattern brush किस तरह से यूज़ किए जाते हैं। So bristle brush is very easy to understand. मैं bristle brush यहाँ से क्रिएट कर रहा हूँ और यहाँ से आप डिफरेंट शेप्स यूज़ कर सकते हैं कि आपके जो ब्रश की टिप है वो कैसी होनी चाहिए। इसके अलावा आप यहाँ से डिफरेंट सेटिंग्स को चेंज कर सकते हैं और आपको जो रिज़ल्ट्स हैं कि आपका जो स्ट्रोक बनेगा वो कैसा नज़र आएगा, वो कैसा ड्रॉ करेगा, वो यहाँ पे आप एक लाइव प्रीव्यू उसका देख सकते हैं। ठीक है, तो सपोज़ मैं यहाँ से राउंड फ़ैन कर लेता हूँ और इसका साइज़ हम थोड़ा सा इंक्रीज़ कर लेते हैं, इसकी लेंथ को थोड़ा सा कम कर लेते हैं, इसकी डेंसिटी थोड़ी ज़्यादा कर लेते हैं। ठीक है, अब यहाँ पे जो bristle है, bristle is actually ये जो इसके बाल हैं ब्रश के, इसको bristle कहते हैं। ठीक है, सो bristle डेंसिटी का मतलब है कि आपका जो ब्रश है उसमें ज़्यादा बाल हैं। ठीक है, तो यहाँ पे आप रिजल्ट्स देख सकते हैं कि अगर ब्रश में ज़्यादा बाल हों तो उसका रिज़ल्ट बहुत डेंस आएगा, अगर उसमें कम बाल होंगे तो उसका जो रिज़ल्ट है वो लो डेंसिटी के साथ होगा। तो यहाँ पे आपको कुछ रिज़ल्ट्स नज़र आ रहे हैं। ठीक है, अगर आप इसकी लेंथ भी कम कर लें, इसकी डेंसिटी भी कम कर लें, तो आपको पता चलेगा ये सिर्फ बारीक लाइनें हैं और इसका मतलब है कि इस ब्रश के अंदर सिर्फ़ और सिर्फ तीन से चार बाल हैं जो कि ये स्ट्रोक ड्रॉ कर रहे हैं। राइट, सो आप डेंसिटी इंक्रीज़ करें, इसकी लेंथ थोड़ी मीडियम सी रख लें, साइज़ थोड़ा बड़ा कर लेते हैं। इसके बाद जो आपके बाल हैं उसकी थिकनेस कितनी होनी चाहिए, ठीक है, ज़्यादा थिक बाल हैं या थिन बाल हैं। इसके अलावा स्टिफनेस इज़ वेरी इंपॉर्टेंट. ठीक है, सपोज़ जैसे आप मुख्तलिफ़ तरह के ब्रशेज़ यूज़ करते हैं जो कि कंस्ट्रक्शन में यूज़ होते हैं, तो वहाँ पे कुछ ब्रश होते हैं उनके तारों वाले बाल होते हैं। ठीक है, वो मुख्तलिफ़ पर्पज़ के लिए यूज़ किए जाते हैं। पेंट ब्रश होते हैं जिनके बड़े सॉफ्ट से बाल होते हैं जो कि दीवारों के ऊपर पेंट के लिए यूज़ किए जाते हैं। सो अगर आप स्टिफनेस बढ़ाना चाहते हैं so the brush is going to be very stiff, और इसमें आप समझ लें कि आ, उसके जो बाल होंगे वो तारों के साथ होंगे। ठीक है, they are going to be very hard, they are going to be very rigid. ठीक है, फ्लेक्सिबल सॉफ्ट रखने हैं तो इसकी स्टिफनेस को आप कम कर सकते हैं। इसको मैं यहाँ से ओके करता हूँ तो ये उसने मेरा ब्रश क्रिएट कर दिया। मैं यहाँ से ब्रश लेता हूँ, इसका फिल ऑफ करता हूँ और अपना एक स्ट्रोक बनाता हूँ। राइट, तो कुछ इस तरह से हम डिफरेंट शेप्स के साथ प्ले कर सकते हैं। मैं दोबारा से ब्रश लेता हूँ। ठीक है जी, तो उसके साथ आप प्ले कर सकते हैं। इसके बाद हम आते हैं जी pattern brush के ऊपर।
दोबारा एक दफ़ा स्टार्स को लेते हैं और इसे इस दफ़ा क्रिएट करते हैं the pattern brush, right. So मैंने इसको सेलेक्ट किया, यहाँ से ऐड किया और pattern brush को सेलेक्ट किया। तो इसके बाद आपके सामने एक प्रीव्यू आ रहा है और कुछ मज़ीद ऑप्शंस आ रही हैं। तो प्रीव्यू के अंदर आप देख सकते हैं कि जो आपने स्टार यूज़ किया था उसका पैटर्न उसने एक क्रिएट किया हुआ है, ठीक है। तो यहाँ पे आप उसके डिफरेंट एंगल्स को भी देख सकते हैं। जैसे जैसे आपके स्ट्रोक का एंगल चेंज होगा, आपके जो ब्रश एंगल है, जो स्टार्स आपने यूज़ किए हैं, उनकी डायरेक्शन भी चेंज होगी, ठीक है। तो पहले हम एक नॉर्मल ब्रश क्रिएट करते हैं, इसको साइड पे लेके जाते हैं और अपना एक स्ट्रोक बनाते हैं, ठीक है। और यहाँ पे आप देख सकते हैं जैसे जैसे आपका स्ट्रोक चलता गया वैसे वैसे स्टार्स अपनी जो रोटेशन है उसको चेंज करते रहे हैं, ठीक है। अगर हम एक सर्कल लेके उस पर अप्लाई करें तो यहाँ पे हमें ज़्यादा अच्छी समझ आएगी कि ब्रश किस तरह से आ, अपने पैटर्न को रिपीट कर रहा है। हम लोग एक अलग से शेप बनाते हैं। For example we are going to create a triangle, ठीक है। और हम कहते हैं कि ये इसका एज अ हेड के तौर पे इस्तेमाल करें। तो ट्रायंगल को यूज़ करने के लिए हम इसको स्वॉचेस में ऐड करेंगे, ठीक है। मैं इसको यहाँ पे स्वॉचेस में ऐड कर लेता हूँ और इसके बाद जब हम वापस अपने ब्रशेज़ में जाते हैं तो यहाँ पे जाके इसको हम कहते हैं कि हेड के तौर पे तुम हमारे इस न्यू पैटर्न स्वॉच वन को यूज़ करो, ठीक है। तो जहाँ जहाँ पे हमारा जो स्ट्रोक एंड होगा वहाँ पे उसका जो हेड है वो ये वाला होगा जो हमने उसको असाइन किया था। बिल्कुल ऐसे ही अगर आप उसको टेल असाइन करना चाहते हैं तो आप अलग से शेप बना के दे सकते हैं, या आप एग्जिस्टिंग जो शेप्स आपको वो रिकमेंड करें आप उसमें से चूज़ कर सकते हैं। बिल्कुल ऐसे ही इनसाइड कॉर्नर्स, आउटसाइड कॉर्नर्स आप अपनी मर्ज़ी से चूज़ कर सकते हैं, ड्रॉ करके इसको असाइन कर सकते हैं। सो ये वो सारी प्रॉपर्टीज़ हैं जिनको चेंज करके आप आर्ट ब्रशेज़ क्रिएट कर सकते हैं। एक थोड़ा सा इंटरेस्टिंग ब्रश क्रिएट करते हैं और उसके बाद अपने लेसन को एंड करते हैं।